निम्नलिखित में एक आधारशिला के भाग तीन में दिया गया है अनुक्रमणिका विषय वस्तु। ऑप्शन है इसके, पहला समय, कैलेंडर और मुद्रा, दूसरा आरंभिक स्तर पर आकलन, तीसरा आधारभूत सीखना और सिखाना, चौथा है शिक्षक प्रबंधन एवं आकलन और सुधार। तो इसका सही उत्तर होगा पहला ऑप्शन, समय, कैलेंडर और मुद्रा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में सही जोड़ी है, जिसके ऑप्शन है ई आर ए सी सिद्धांत आधारशिला, इरैक सिद्धांत ध्यानाकर्षण, शिक्षण अधिगम चक्र आधारशिला, और चौथा ऑप्शन है विभिन्न शिक्षण तकनीक और उनके संभावित लाभ शिक्षण संग्रह। तो इसमें जो इसका सही जोड़ा नंबर एक है इरैक सिद्धांत आधारशिला। आधारशिला में इरैक सिद्धांत दिया हुआ है तो पहला ऑप्शन सही है। प्रश्न तीन, बच्चे अपने आस पड़ोस की वस्तुओं, पशु पक्षियों के नाम अपनी भाषा में बताते हैं या किस प्रकार का अधिगम परिणाम या लर्निंग आउटकम है? तो जिसके ऑप्शन है केंद्रीय learning outcome, nested learning outcome, उपकेंद्रीय लर्निंग आउटकम या सहकेंद्रित लर्निंग आउटकम। तो इसमें जो सही उत्तर है वो तीसरा ऑप्शन है उपकेंद्रित लर्निंग आउटकम। प्रश्न चार, निम्न दिए गए उदाहरणों में केवल एक आकलन संकेतक है, बाकी सभी भाषा लक्ष्य हैं। आधारशिला के आधार पर आकलन संकेतक होगा। जिनके ऑप्शन हैं बच्चे निजी अनुभव को मौखिक रूप से अभिव्यक्ति देते हैं, बच्चों में मानक हिंदी के साथ लिखने की दक्षता का विकास, तीसरा है बच्चे उपलब्ध चित्रों को देखकर उन पर वाक्य लिख लेते हैं, और चौथा ऑप्शन है बच्चे स्वयं के भाषा उपयोग में त्रुटियां निकालकर सुधार कर लेते हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो तीसरा ऑप्शन है बच्चे उपलब्ध चित्रों को देखकर उन पर वाक्य लिख लेते हैं। प्रश्न पाँच, बच्चे मान के आधार पर संख्याओं की बढ़ते घटते रूप में व्यवस्थित कर लेते हैं, यह आकलन संकेतक गणित में किस कक्षा के लिए है? जिनके ऑप्शन है पहला कक्षा पाँच, कक्षा दो, कक्षा चार या कक्षा तीन। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन चार सही है, कक्षा तीन। प्रश्न छः, फाउंडेशन लर्निंग शिविर की समय सारणी अनुसार गणित कक्षा में ठोस वस्तु पर कार्य करते हुए वार्तालाप के लिए दिया गया चरण और समय है कक्षा एक और दो के लिए।
L twenty minute, E ten minute, L ten minute, L twenty minute. तो इसके जो ऑप्शन में सही उत्तर है वो तीसरा ऑप्शन है L ten minute. L for यहाँ पे लैंग्वेज होता है, लैंग्वेज टेन मिनट। प्रश्न सात, वर्णों और मात्राओं की पहचान कर कक्षा एक व दो में भाषा की सम्मिलित कक्षा का लक्ष्य किस सप्ताह के लिए निर्धारित किया गया है फाउंडेशन लर्निंग शिविर के अनुसार? इनके ऑप्शन है चतुर्थ सप्ताह, पंचम सप्ताह, तृतीय सप्ताह या सप्तम सप्ताह। तो इसका जो सही उत्तर है वो पहला ऑप्शन है चतुर्थ सप्ताह। प्रश्न आठ, प्रारंभिक स्तर पर भाषाई एवं गणितीय कौशल के विकास के लिए केंद्रित लर्निंग आउटकम निर्धारित किए गए हैं। विषय के अनुसार क्रमशः इनकी संख्या है। पहला ऑप्शन है पाँच और चार, दूसरा ऑप्शन है पाँच और छः, तीसरा चार और पाँच और चौथा ऑप्शन है पाँच और पाँच। तो इसका जो सही उत्तर है वो तीसरा ऑप्शन है चार और पाँच। प्रश्न नौ, गतिविधि एक प्रकार का प्रारूप होती है और इनके मूल सिद्धांत को बदलने बिना हम हजारों गतिविधियां बना सकते हैं। निम्न दिए गए कथनों में से एक गतिविधि का मूल सिद्धांत नहीं है। इनके ऑप्शन है पहला चरण, पहला चार चरण की प्रक्रिया है, दूसरा शुरुआत रोचकता और चुनौतीपूर्ण हो, तीसरा यह सीखने के लक्ष्य से जुड़ी है, चौथा इसमें शिक्षण सामग्री का उपयोग अवश्य हो। तो इसका जो सही उत्तर है वो चौथा ऑप्शन है, इसमें शिक्षण सामग्री का उपयोग अवश्य हो। दसवां प्रश्न, सीखने की प्रक्रिया को सकारात्मक समर्थन देने के लिए तीन बिंदु पर कार्य होता है। समय की बचत तथा सीखने का माहौल बनाना इनमें से किस बिंदु के अंतर्गत होगा? इनके ऑप्शन है पहला शिक्षण योजना, दूसरा कक्षा प्रबंधन, तीसरा आकलन एवं मूल्यांकन, चौथा आईसीटी का उपयोग। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो दूसरा ऑप्शन सही है, कक्षा प्रबंधन। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। यहाँ पे आपको हर रोज़ इस तरह के वीडियो मिलते रहेंगे। देखने के लिए धन्यवाद।